JavaScript के कंसोल डॉट लॉग मेथड को हम लोग काफ़ी देर से इस्तेमाल कर रहे हैं और हम लोगों ने समझा कि JavaScript में कंसोल डॉट लॉग क्या करता है। हम लोगों ने ये भी देखा कि ब्राउज़र के अंदर कंसोल डॉट लॉग वाले मैसेजेस हमको कहाँ पर मिलते हैं और हम लोगों ने ये भी देखा कि कैसे और कब इसको इस्तेमाल करना है। अब हम लोग चलेंगे कंप्यूटर स्क्रीन के अंदर और देखेंगे कि हम लोग कंसोल के वो कौन कौन से मेथड्स हैं जिनको इस्तेमाल कर सकते हैं। हमारे पास कंसोल डॉट लॉग होता है, कंसोल डॉट एरर होता है, कंसोल डॉट वार्निंग होता है, कंसोल डॉट टाइम होता है, कंसोल डॉट टाइम एंड होता है। इन सारे मेथड्स का खुलासा इस वीडियो के अंदर करने वाले हैं। Let's move on to a computer screen and let's get started. So guys, अब हम लोग देखने वाले हैं कंसोल के कुछ मेथड्स को। मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है नोट्स में console object has several methods, log being one of those. ठीक है, तो अगर मैं यहाँ पर स्क्रिप्ट डॉट जे एस के अंदर मैं कंट्रोल क्लिक करूँगा इन दोनों पर, स्टाइल से भी मैं लिख नहीं रहा हूँ, मैं सिर्फ स्क्रिप्ट लिख रहा हूँ। तो अगर मैं यहाँ पर लिखूँगा कंसोल डॉट लॉग कंसोल, ठीक है, अब आप कहोगे ये क्या लिख दिया, ठीक है, मैं बेसिकली कंसोल ऑब्जेक्ट को लॉग कर रहा हूँ, ठीक है, और मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि इससे क्या होगा। अगर मैं यहाँ पर कंसोल ऑब्जेक्ट को आपको दिखाऊं तो देखो इसके अंदर बहुत सारे फंक्शंस हैं, एजर्ट है, क्लियर है, कॉन्टेक्स्ट है, काउंट है, काउंट रीसेट है, डीबग है, डी I R है, D I R X M L है, इतने सारे मेथड्स हैं, ठीक है। तो कभी भी लिस्ट करना पड़ गया आप लोगों को तो आप लोग जो है इस तरह से कर सकते हो, ठीक है। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि लॉग मेथड से क्या होता है और कौन-कौन से वो मेथड्स हैं जिनका इस्तेमाल किया जा सकता है, ठीक है। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, कंसोल डॉट लॉग यहाँ पर ना करने की बजाय डायरेक्टली यहाँ पर टाइप करूँगा। तो मान लो मैंने लिखा कंसोल डॉट लॉग और मैंने लिखा हाय हैरी, और इसके बाद मैंने इसको अगर इस तरह से बंद कर दिया तो हाय हैरी प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। फिर इसके बाद अनडिफाइंड प्रिंट होता है जो कि ये इसकी रिटर्न वैल्यू होती है। तो जैसे कि अगर मैं यहाँ पर फोर लिखता हूँ और एंटर मारता हूँ तो इस पर्टिकुलर एक्सप्रेशन की जो रिटर्न वैल्यू होती है वो नीचे प्रिंट होकर ये देता है मुझे, ठीक है। तो इसलिए अनडिफाइंड प्रिंट हो रहा है in case you are wondering, ठीक है। अब यहाँ पर अगर मैं लिखूँ कंसोल डॉट एरर और अगर मैं यहाँ पर लिख दूँ hey this is an error, तो क्या होगा, ये कुछ इस तरह से दिखाएगा रेड रेड कलर से। इससे क्या होता है कि जब आप एक बड़ी एप्लीकेशन लिख रहे हैं तो आप लोग बड़े आराम से पता लगा सकते हैं कि कौन सा एरर है, कौन सी वार्निंग है, कौन सा एक सिंपल सा मैसेज है। और तो और आप लोग यहाँ क्लिक करके एरर्स को अलग से देख सकते हो, ठीक है, बाकी के मैसेजेस को अलग से देख सकते हो एंड सो ऑन, ठीक है। तो ये जो एरर्स हैं वो आपको अलग दिख रहे हैं, वार्निंग आपको अलग से दिख रही है, तो आप यहाँ से फिल्टर कर सकते हो उनको, ठीक है। ये बात आप लोग को समझ में आ गई I hope. तो अब हम लोग कंसोल के कुछ और मेथड्स के बारे में देखेंगे। कंसोल डॉट एजर्ट, ठीक है, ये एक कंडीशन को एजर्ट करने के लिए इस्तेमाल में आता है। अगर मैं यहाँ पर लिखूँ console dot assert, console dot assert, मैं अगर लिख दूँ five is greater than fifty three which is not true, तो ये कह रहा है भाई असर्शन फेल्ड, ठीक है।
अगर मैं लिखूँ five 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 is greater than fifty three तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो कभी भी एजर्शन फेल होगा तो यहाँ पर क्या होगा कि इस तरह से एरर दिखाया जाएगा, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर कंसोल डॉट एजर्ट करूँ, ठीक है, सिर्फ इस तरह से लिखूँ, तो यहाँ पर देखो कंसोल डॉट एजर्ट एक फंक्शन है, ये मुझे यहाँ पर दिखा रहा है, ठीक है। अगर मैं कंसोल ऑब्जेक्ट के अंदर भी एजर्ट देखूँ तो देखो यहाँ पर ये मुझे दिखा रहा है। तो अगर कंसोल डॉट एजर्ट के अंदर आपने सच बात लिखी हुई है तब कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन अगर आपने फॉल्स वाली बात लिख दी तो ये एजर्शन फेल हो जाएगा और आपको इस तरह से ही दिखाई पड़ेगा, ठीक है। सो I hope ये भी आपको क्लियर हो गया। अब इसके बाद कंसोल डॉट क्लियर क्या होता है, जैसे कि नाम इसका बता रहा है, आप कंसोल डॉट क्लियर ऐसे अगर चला दोगे तो पूरा कंसोल जो है क्लियर हो जाएगा और ऊपर लिख कर आ जाएगा कंसोल वॉज क्लियर। इसका ये मतलब है कि कंसोल आपने क्लियर किया है, ठीक है। तो ये चीज़ भी आप लोग कर सकते हो। अब इसके बाद आता है हमारे पास एक कंसोल डॉट टेबल, जो कि मेरा फेवरेट है, ठीक है, मेरा पर्सनल फेवरेट है। मान लो मेरे पास एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है, मैं कह रहा हूँ ओबीजे is equal to, और मैं लिख रहा हूँ ए वन, और मैं लिख रहा हूँ बी टू, और मान लो मैं लिख रहा हूँ सी थ्री, ठीक है, कोलन थ्री, और इसके बाद मैं यहाँ पर ये जो कर्ली ब्रैकेट है इसको ये कर दूंगा। तो अगर मैं कंसोल डॉट टेबल करूँगा और इसके बाद ओ बी जे कर दूंगा तो यार ये देखो कितनी खूबसूरत तरीके से मुझे दिखा रहा है, टैबुलर फॉर्म में दिखा रहा है ऑब्जेक्ट की की वैल्यू पेयर्स। तो मुझे ये फे-, बहुत फेवरेट लगता है, मेरा फेवरेट है पर्सनल, ठीक है। उसकी वजह ये भी है कि कभी मेरे पास बड़े-बड़े ऑब्जेक्ट्स होते हैं और मुझे उनको देखने की ज़रूरत पड़ जाती है, तो ऐसे ही देख लेता हूँ मैं, ठीक है। I hope आप लोग को भी इसका आनंद आ रहा होगा। कंसोल डॉट टेबल आप लोग यूज़ करेंगे और, अ, इसको अपने काम में लेंगे, ठीक है। अगला फंक्शन है यहाँ पर कंसोल डॉट वॉर्न, जो कि वार्निंग्स के लिए होता है। तो अगर मैं यहाँ पर लिख दूँ कंसोल डॉट वॉर्न और इसके बाद लिख दूँ hey please don't drink soda, ठीक है, एंटर, तो इस तरह से येलो कलर से वार्निंग, अ, दिखाएगा यहाँ पर कंसोल में आपके, ठीक है। तो कभी भी आपको वार्निंग दिखानी है कंसोल में तो आप वार्निंग को जिस तरह से दिखा सकते हो। आप लोग स्पेसिफिकली अपनी JavaScript कोड में लिख सकते हो कि यार ये मत करो या फिर ऐसे मत करो वैसे मत करो, ये सारी चीज़ें, ठीक है। सो I hope कि ये भी चीज़ आपको क्लियर हो गई। कंसोल डॉट एरर हम देख चुके हैं, कंसोल डॉट इन्फो भी आपको दिखा देता हूँ। तो अगर मैं कंसोल डॉट इन्फो कुछ इस तरह से लिखूँ, hey this is an important info, तो यहाँ पर ये कुछ इस तरह से दिखाएगा, ठीक है। अब कंसोल डॉट लॉग और कंसोल डॉट इन्फो बहुत ज़्यादा सिमिलर होते हैं, बस डिफरेंस ये है कि आपकी यहाँ पर इन्फो के अंदर आ जाएगा ये। और तो और अगर मैं कंसोल डॉट लॉग कंसोल और कंसोल डॉट इन्फो इन्फो करूँगा तब ये दोनों ही मेरे इन्फो वाले सेक्शन में आएंगे। आप लोग को दिखाना चाहता हूँ, मैं इसको रिलोड करूँगा और कंसोल में देखूँगा तो देखो दोनों ही इन्फो वाले सेक्शन में आया। अगर मैं यहाँ पर लिखूँगा console dot warning, console dot warn, और यहाँ पर मैं वॉर्न लिखता हूँ, कंसोल डॉट एरर लिखूँगा और यहाँ पर मैं ई आर आर लिखूँगा, और कौन सा कंसोल था हमारा, कंसोल डॉट इन्फो था, लॉग था, एसर्ट था, ठीक है।
मान लो मैं लिखता हूँ कंसोल डॉट एसर्ट ये is not equal to false, और एक मैं लिख देता हूँ ये is equal to equal to false, ठीक है। तो अगर मैं अभी इसको सेव करूँ और मैं रिलोड करूँ तो आप लोग यहाँ पर देखना कि कंसोल डॉट वन तो वार्निंग वाले सेक्शन में आ रहा है, जो एजर्शन है मेरा, जो एजर्शन फेल हुआ है वो मेरे एरर वाले सेक्शन में आ रहा है। और यहाँ पर क्लिक करना होगा आपको अगर आप क्रोम में हैं मेरे साथ तो। फिर इसके बाद आप लोगों को क्या करना है कि अगर आप सारे यूज़र मैसेजेस देखना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करना है, ठीक है। और यहाँ पर अगर आप लोग क्लिक करेंगे तो आपको कंसोल और इन्फो, कंसोल डॉट लॉग और कंसोल डॉट इन्फो मिल जाएंगे। इसको लॉग में चेंज कर देता हूँ, ठीक है। सो I hope कि कंसोल के मेथड्स आप लोग को समझ में आए। You will naturally remember some और all of these methods with time, ठीक है। टाइम के साथ साथ आप लोग इसको याद रख पाएंगे, रटने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। इसकी कॉम्प्रिहेंसिव लिस्ट आप लोग एम डी एन पर देख सकते हैं, लेकिन मैंने आप लोगों को कॉम्प्रिहेंसिव लिस्ट देखने का एक तरीका और बता दिया, और वो क्या है, आप लोग कंसोल डॉट लॉग या फिर कंसोल डॉट टेबल कंसोल कुछ इस तरह से कर सकते हो। और ये क्या हो गया, एक्चुअली मुझे ना यहाँ पर सेवन मैसेजेस में जाना है। और अब आप लोग देखो यहाँ पर मैंने कंसोल डॉट टेबल ये किया तो ये कुछ इस तरह से दिख रहा है, और ये सारे के सारे जो इसके मेथड्स हैं ये आप लोगों को दिख जाएंगे, ठीक है। देख रहे हो आप लोग, सारे मेथड्स आप लोगों को दिख जाएंगे। कंसोल डॉट टाइम होता है, कंसोल डॉट टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कंसोल डॉट टाइम क्या करता है, आप लोगों को, अ, कभी भी किसी चीज़ ने कितना टाइम लिया ये पता लगाने में मदद करता है, कंसोल डॉट टाइम, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि कंसोल डॉट टाइम के अंदर मैं एक लेबल दे दूंगा, जैसे मैंने यहाँ पर ए दे दिया। अब मैं यहाँ पर कंसोल डॉट टाइम एंड कुछ इस तरह से दोबारा से उसी लेबल का इस्तेमाल करके, और ये मुझे बता देगा कि भाई इतने मिली सेकेंड्स आपने लिए, ठीक है। मान लो मैंने कंसोल डॉट टाइम लिखा, अ, स्टार्टिंग this process, ठीक है, या फिर मैं लिख देता हूँ पी वन, तो प्रोसेस पी वन है ये। अब पी वन को कितना टाइम लगा वो मैं यहाँ कंसोल डॉट टाइम एंड करके पता लगा सकता हूँ। तो जैसे ही मैं कंसोल डॉट टाइम एंड लिखूंगा ये टाइमर एंड हो जाएगा, और ये बता रहा है कि भाई छः सेकंड लगे आपको ये और ये के बीच में, ठीक है। तो आप अपने कोड में डाल सकते हो time, time end, time, time end, ठीक है, इस तरह से। और ये लेवल भी आप कुछ इस तरह से डाल सकते हो ताकि आपको पता चल जाए क्या चीज़ शुरू हो रही है, क्या चीज़ खत्म हो रही है। आप लोगों को एक एग्जाम्पल भी मैं दिखाता हूँ, ठीक है। मान लो मैं यहाँ पर लिखता हूँ फॉर, ठीक है, और मैं ये जानना चाहता हूँ कि यार ये फॉर लूप कितनी, आ, कितना टाइम ले रहा है, ठीक है। I is less than मान लो फाइव और आई प्लस प्लस, और इसके बाद मैं यहाँ पर console dot log two thirty three कर रहा हूँ। तो मैं यहाँ पर कुछ इस तरह से कर सकता हूँ। तो मैं कह सकता हूँ कि भाई console dot time for loop. बस इस बात का ध्यान रखना कि जब आप टाइम एंड कॉल कर रहे हो तो सेम लेवल के साथ कॉल करो, ठीक है। फिर इसके बाद मैं इस तरह से कर सकता हूँ। तो ये मुझे बता देगा कि इस लूप को चलने में कितना टाइम लगा, ठीक है। तो मैं आपको दिखाता हूँ, अगर मैं इसको रिलोड करूँ अभी तो यहाँ पर देखो ये मुझे बता रहा है कि इस फॉर लूप को चलने में इतना टाइम लगा, ठीक है। तो मैं ये पता लगा सकता हूँ कि फॉर लूप को चलने में कितना टाइम लगा और सेम वाइल लूप को चलने में कितना टाइम लगा, ठीक है। तो मैं क्या कर सकता हूँ कि इसी को कॉपी कर सकता हूँ और फॉर लूप और वाइल लूप को बेसिकली कंपेयर कर सकता हूँ। तो ये चीज़ आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड लगेगी अगर कोई भी आपसे ये पूछ लेगा इंटरव्यू में कि यार फॉर लूप और वाइल लूप के टाइम को कंपेयर करो। बट यार बट आप लोग देखो यहाँ पर ये कितना आसान है, लॉप को लूप कर देता हूँ यार, स्पेलिंग गलत कर दी मैंने। अब यहाँ पर वाइल लूप बनाने के लिए मैं सिंपली क्या करूँगा, यहाँ पर लिखूंगा let I is equal to zero और फिर इसके बाद while I is less than कितना था, तीन था, पाँच था, पाँच था, और इसके अंदर भी हम यही काम करेंगे, ठीक है। तो I is equal to zero से फोर तक ये वाला भी चलने वाला है और इसके अंदर ही आई प्लस प्लस भी कर देंगे और अभी आपके सामने आ जाएगा कि कौन सा वाला लूप कितना टाइम ले रहा है, ठीक है। तो आप लोग देखो यहाँ पर वाइल लूप को इतना टाइम लगा, फॉर लूप को इतना टाइम लगा, बट ऑलमोस्ट ये टाइम सिमिलर होने वाले हैं। तो आप लोग बिल्कुल भी ऐसा मत सोचना कि यार वाइल लूप कितना ले रहा है, फॉर लूप कम ले रहा है, ज़्यादा ले रहा है, ऐसा बिल्कुल मत सोचना, क्योंकि वाइल लूप और फॉर लूप बहुत सिमिलर तरीके से काम करते हैं। तो ये कोई भी इस तरह का इसको मत समझना कंपैरिजन कि यार मैंने कोई चीज़ साबित कर दी यहाँ पर। आप आइट्रेशंस बढ़ाएंगे शायद फ़र्क भी नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर पाँच सौ कर दूँ, यहाँ पर भी पाँच सौ कर दूँ और इसके बाद मैं आ, इसको रन करूँ और रिलोड करूँ, ठीक है। मैंने रन क्यों कर दिया यार, मुझे रिलोड करना था डायरेक्टली। तो अब यहाँ पर देखो पाँच सौ बार ये प्रिंट हुआ, यहाँ पाँच सौ बार ये प्रिंट हुआ, वाइल लूप ने इतना टाइम लिया, फॉर लूप ने इतना टाइम लिया, ठीक है। तो कभी-कभी क्या होता है कि कई चीज़ों पर डिपेंड करती है अ, इसकी टाइमिंग, ठीक है, लेकिन बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट टाइम का फ़र्क नहीं पड़ता है। बट कुल मिलाकर कहने का ही मतलब था आपका कोई भी कोड बेस है उसका टाइम नापना है, कंसोल डॉट टाइम और कंसोल डॉट टाइम एंड का आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है, मैंने नोट्स में नहीं लिखे हैं टाइम और टाइम एंड, बट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ पर I hope कि आप लोग को मज़ा आया होगा। मैंने यहाँ पर यूज़ टू एजर्ट स्टेटमेंट मुझे लिखना चाहिए था, यहाँ पर मैंने लिखा नहीं है, मैं लिख दूंगा और आपको नोट्स अपडेट करके मिलेंगे, टेंशन मत लेना बिल्कुल भी, आप सब कुछ एकदम टनाटन करके दूंगा आप लोगों को। अभी के लिए इस वीडियो में इतने हैं गाइस। अगर आप लोगों ने अभी तक Playlist एक्सेस नहीं करी है तो ज़रूर से एक्सेस कर लेना। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.